अबी विद्वान हमारे सुधान सुत्रवेदी जी ने जो अपना भाशन दिया वो मूल रूप से उसी विचारधारा पर केंद्रित था जिस विचारधारा से वे आते हैं अंग्रेजों ने फूट डालो और राज करो की नीती अपना कर इस देश पर राज किया और उन्हीं से प्रेड़ना लेकर आज भारती जनता पार्टी और राष्टी स्विम से वक संग इस देश में जिस प्रकार से फूट डालो और राज करो की बात कर रहे है उसी पर उनका पूरा भाशन केंदृत था है, मैं तो उनसे इतना ही कहना चाहता हूँ, उन्होने 500 वर्षो बाद भगवान राम को उन्होने स्थान दिलवाया, 500 वर्षो बाद नरेद मोदी जी इतने महान है कि पानसो वर्षों बाद भगवान राम को वो मंदिर में ले आए लेकिन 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 नीरव मोदी जैसे लाखों करोर रुपे लेकर भागे हुए लोगों को वापस नहीं ला पाई ये लोग कहां है वो लोग जो आपने वादा किया था कि काला धन वापस लाएंगे भगोडों को वापस लाएंगे कहां है वो आप बात वही है इन्होंने केवल अपने पहले हिंदू मुसल्मानों को बाटा अब भगवान राम के धक्तों को आप बाटते हैं ये मैं आपसे कही देता मैं आपसे कह देता हूँ सीट पर बैट करना पोले अब मंदिर वही बनाएंगे मंदिर जहां बाबरी मजदित तोड़ी वहां नहीं बनाया वो जहां कॉंग्रेस पार्टी ने भूमी अधिगरेत की थी और जहां शिला नियास कराया था वहां मंदिर का निर्मान कराया है इनका मंदिर वहीं बनाएंगे का कारण ये था कि जब तक मजद नहीं तूटेगी तब तक इनका उद्देश पुरा नहीं होगा यही भारत जोड़ो यात्रा हमें हम लोगों ने नफर छोड़ो भारत जोड़ो का संदेश लेकर राहूल गांदी याज यात्रा कर रहे है मानिर रावती मोदे हमेशा नरेंद मोदी जी कहते हैं सबका साथ सबका विकास बाद ने जोड़ा सबका विश्वास और अब कह रहे हैं सबका प्रयास मैं तो आप से इम्रोद करना चाहता हूँ हर पहलू पर मोदी जी विफल हुए है हाँ इन्होंने बहुत सारी सफलताओं का उले किया है लेकिन वो सारी योजनाएं जिन पर ये सफलता का फ्रे ले रहे हैं ये सारी योजनाएं कॉंग्रेस पार्टी के द्वारा स्प्रारम की जारी योजनाएं थी जिनको अलग अलग नाम दे दिया गया जंधन के बात की जंधन का नाम बदला गया लेकिन छोटे छोटे खातेदारों का खाता खुलवाने की शुरुआत कांग्रिस परटी ने की थी मैं आप से कहना चाआता हूं कि ये बात सबका साथ सबका विकास की बात करते हैं लेकिन सर ये कुछ का साथ, कुछ का विकास और कुछ का विश्वास इससे ज्यादा नहीं बढ़ पाए क्योंकि ये बड़े नतीजों की बात करते हैं, 200 पार, 300 पार, लेकिन प्रतीशत वोट, 40 प्रतीशत से कम आते हैं इसलिए कहां से कहां दिया सबका साथ सबका विश्वास विश्वास मानी सवबाती महोदे तब होगा जब इस देश के हर वर्ग हर धर्म के पालन करने वालों लोगों का ये विश्वास अरजित करेंगे इन्होंने डाक्टर मनमोहन सिंग्ची के बारे में एक बिलकुल असत्य ब्यान दिया है उन्होंने कभी नहीं कहा जिस बारे में उनका उल्लेक किया है मैं आप से कहना चाहता हूँ नरेन मोदी जी के तीन ब्रहम अस्त रहे तीन हतियार है पहला आस्त्र है EVM दूसरा हत्यार है धर्मान्दता और तीसरा हत्यार है ED, IT, CBI, NIA भारत विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र है Mother of Democracy कहा जाता है लेकिन सफल लोकतंत्र के लिए निश्पक्ष माननी चुनाव आयोक आविश्यक है आज मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि लोगों के मन में एक EVM के बारे में विश्वास कम होता जा रहा है प्रदर्शन हो रहे हैं 28 पुलिटिकल पार्टीज ने कुछ प्रश्ट चुनाव आयोक के सामने रखे नर्सिमा जी हमारे बैठे हुए इन्होंने खुद में किताब लिख डाली थी मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि क्या चुनाव आयोक का आज वेवार निश्पक्षता से है क्या 28 राजनेतिक दल्वा ने उनसे मिलने का समय मांगा 6 महिने में माननी चुनाव आयोक को 28 पुलिटिकल पार्टीज से मिलने का समय तक नहीं मिला हम ऐसे चुनाव आयोक पर कैसे भरोसा करेंगे मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि एक तरफ जहां उच्चतम नयायले ने अपना सुझाव भेजा कि चुनाव आयोक के सुदस्यों के चैन के लिए माननी मुख्यानादीश उच्चतम नयायले के उनको भी उसका सद्मिती का सदस बनाया जाए लेकिन प्रधान मंत्री जी को रास नहीं आया और उन्होंने यहां से बिल पास करा लिया जब सारे हविपक्ष के संसत सदस्यों को उनको उन्होंने निश्कासित कर दिया और क्या किया कि प्रधान मंत्री जी के अलावा प्रधान मंत्री जी द्वारा मनोनीत मंत्री भी उसका सदस्यों का इसका मतलब कि तीन सदस्यों में दो जब प्रधानवंतरी जी की दोरा होंगे तो उससे क्या उम्मीद की जाए और यही नहीं है आज ये बात साफ हो गई है कि B.E.L. के अंदर चार डारेक्टर्स इंडिपेंडेंट डारेक्टर्स की न्युक्ति किनकी हुई है भारती जनता पार्टी के लोगों की सहबती जी मौदे हमारा हमारी मांग क्या है आज कंप्यूटर साइंस इतना आगे बढ़ चुका है कि हमारा जो मकसद है वोट डालने का क्या वो उसका निरने हमको मिलता है क्या आज सौफ़वेर निरने करता है कि आपको मशीन क्या नतीज़ा देती हमारी मांग क्या है हमारी मांग यह है कि माननी चुनावा योग को वो सौफ़वेर पब्लिक डोमेन में लाना चाहिए हमारी क्या मांग है यह मेरा अधिकार है एक वोटर के नाते एक वोटर के नाते अधिकार है कि मैं जिसे वोट चाहूं उसको वोट पड़े कि इस पूरे विश्व में केवल पांच देश ऐसे आज है जहां एवियम के माध्यम से चुना हो रहा है उसमें से आस्ट्रेलिया में जो सौफ्ट्वेर डाला जाता है वो पुब्लिक डुमेन में है मैं पूछना चाहता हूँ आपके माध्यम से प्रधान मंती जी और पूरे इवियम नहीं चाहिए उस समय पूरे देश में पूरे देश में इवियम का प्रचार करने के लिए चुनाव आयोग प्रधर्शन कर रहा है अरे हमें प्रधर्शन करने के आवशक्ता नहीं है आप हमें हमारी बात इतनी से मान लीजिए या तो आप बैलेट पेपर से चुन नहीं प्रेम है तो आप हमारे हाथ में वीवी पैट स्लिप जब नीचे गिरती है तो उसको हमारे हाथ में दे दिजिए और हम जाकर मत पेटी में डाल देंगे इसमें क्या इतराज होगा माननी अद्रक्ष मौदे सवापती मौदे मैं आप से इतना अनुरोद करना चाहता हू कि दूसरा हतियार इनका धर्मांदता का है धर्म से इनका कोई नाता नहीं है हिंदुत एक आइडेंटिटी थी सावर करजी ने जिसको नाम दिया था और उन खुनने कहा था इससा कोई धर्म का लेना देना नहीं है लेकिन बिना धर्म का उप्योग करे राजनीती में भारत जनता पार्टी जनता की बीच में चुनाओं में नहीं जा सकती और यहां तक करना तक के चुनाओं में नरेंद मोदी जी खुद उन्होंने वहां पे आम सभा में कहा बज़वंग बली का नाम लो और कमल के फूल पर बटन दबाओ चुनाओ आयोग माननी सभाबती मौदे म मेरी आपतीज बात की है कि अगर थोटी बोटी बात भी अगर कोई और अन्य दल्का कर देता उसको नोटिस मिल जाता लेकिन खुले रूप से नरेंद मोदी जी ने Representation of People's Act का उलंगन किया है अब सेक्शन 123-33-A का लेकिन उस पर चुनाओ आयोग ने संग्यान में क्यों नहीं लिया आज भी पूरे देश में धर्म के नाम पर ये व्यवसाय कर रहे हैं वो राम मंदिर का निर्मान जो की नर्सेमा राव जी ने रामा ले ट्रस को सौपा था चार वो शंकरा चार और स्वामी रामान नंद चार के राम निर्षट चार जी पांच लोगों का रामा ले ट्रस बनाया उसके हाथ में क्यों नहीं दिया विष्विंदू परिश्ट के हाथ में और विष्विंदू परिश्ट के हाथ में जेकर निर्मो Еще खीना जो पूरे तरीके से दस मिनट मैं नहीं नहीं, पांच मिनट तिर्थ हो गए जो हमसे पास सूचा थे सर्थ मिनट की लिए आप में आप मेरे में all करना पांच मिनट का समय और दीजिए, दो बात लिए आपको पांच मिनट की आप क्विंशन देखेhead का समय हमारे इसमें नहीं रखा जाना चाहिए क्योंकि वो इनका अधिकार है अभी जो नियमत है उसी कमसार चलेंगे प्रीज आपको पूर्ट करें मैं आपसे कहना चाह रहा था कि पीपल्स इपरटिशन एक्ट का वायलेशन हो रहा है उस पर कोई संग्यान में नहीं लिया जा रहा है मैं आप से इतना कहना चाहता हूँ कि आज तीसरा हत्यार इनका है ED, IT, CBI, NIA का इसमें मोधी जी को कहते हैं मेरी गारंटी मोधी गारंटी मोधी गारंटी गए का आपको धारन देना चाहता हूँ भोपाल के अंदर उन्होंने भाशन में कहा कि मेरी मोधी गारंटी ये महराश के नेता उन पर सतर हजार करोड का भोटाला है उनको मैं जेल भेजूगा लेकिन तीन दिन बाद क्या हुआ सहबति मोधे जेल भेजने के बजाए उनको मुख्यमत्य बना दिया गया देवें मुट्राल है मैं बैटकर फार्णक थे योडिये गारंटी कर पीसिंग कर रहें हैं मैं अच्किन कहना चाहता हो कि पूरी तरह से भारती जन्ता पार्टी तरह इंटी बात रहें पूरे क्वाराटिक प्रिच्छ बाइस रही है पूरा और इसलिए कि हमारे जो वाने दिविजाई जी मैं आपसे कहना चाहता हूं इसके बहुत सारी बाते हैं और इसे के साथ साथ हमारे पूरे देश में जर्नलिस्ट एक्टिवेंस जो वो लोग हैं उनको जेल भेजा गया अब में लागा अल टेक टू मिन्स मों नो सर टू मिन्स मों जो में प्लीस गोल सर पूरे देश में एक्टिवेंस जर्नलिस्ट इनको पराद लगा कर बेल नहीं दिया गया क्या भीमा कोड़े गाउं के हो सीए एनर्सी के हो जेनियो की इनके सब के खिलाफ कारवाई की मैं आपसे एकी बात कहना चाहता हूं इस देश एंडिये के ऐलाइंस पार्टनर्स बीजेपी के जो अलाइंस पार्टनर्स है उनके लिए मेरी एक जो कविता उनीस और चालीस में लिखी गे थी उनमें पढ़कर सुन्स वो सी में खतम करें खतम करें वो पेस्टा बार्टन नियोमिनर ने लिखी थी फिर्स देए वें पर देश बाट उस देए नोट श्वी जो I did not seek out but when they came for me there was no one left manisri k.r. surus ready please